Hey guys, bonjour, ohhayo, konnichiwa, नमस्ते। कैसे हैं आप सब? आशा करती हूँ स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे। पिछले वीडियो में हमने बात की अपनी गलतियों की माफ़ी मांगने की, यानी कि प्रायश्चित की। इस वीडियो में बात करेंगे हम अपने बेबी से कैसे कनेक्ट करें। महाभारत के अभिमन्यु की स्टोरी तो सभी जानते हैं। ये प्रूव करती है कि माता-पिता के आचार विचार का असर गर्भ में पल रहे बच्चे पर पड़ता है। इसीलिए आपकी अपने बेबी से बॉन्डिंग आवश्यक है, ताकि जब वो इस दुनिया में आंखें खोले तो उसे आपसे कम्युनिकेट करने के लिए परेशान नहीं होना होगा। इस वीडियो में मैं आपसे बहुत सी बातें करूंगी, जिसमें से तीन खास बात शेयर करूंगी। पहली, संतान प्राप्ति का एक उपाय है। दूसरी, गर्भधारण यानी कंसीव करने के उपाय की सावधानी है। और अंत में चाइल्ड पेरेंट सबकॉन्शियस बॉन्डिंग की बात है। इसीलिए वीडियो को अंत तक सुने और पूरा सुने। अगर आपके पास समय कम है तो थोड़ा फास्ट करके सुने, लेकिन रिक्वेस्ट है कि फुल वीडियो सुने। तो बात करते हैं उपाय की। संतान हमारे जीवन में उजाले की किरण होती है। हमारा वो अंश होती है जो हमारे बाद भी इस धरती पर रहेगी। ऐसे में आपको चाहिए कि आप किसी ऐसे शिव मंदिर जाएं जो थोड़ा कम भीड़ वाला हो, इंटीरियर में हो। वहाँ देर शाम के बाद यानी अंधेरा हो जाने पर एक दीपक, दिया या लैंप प्रज्वलित करें। दिया चाहे घी का हो या तिल के तेल का, पर इतना ज़रूर हो उसमें कि एक से दो घंटे तक दिया जलता रहे। अगर सारी रात जले तो और भी अच्छा। इस विधि का आशय सिर्फ इतना है कि आप जब प्रभु के पुराने और कम व्यवस्थित स्थान में उजाला करते हैं तो प्रभु आपके जीवन में अंधेरा कैसे रहने देंगे। जब आप दीपक जलाने जाएं तो घर से स्वच्छ होके जाएं और एक दो मिनट बैठ के ध्यान भी लगाएं। अपनी बात भोले भंडारी से कहें और फिर घर आ जाएं। ये उपाय आप किसी भी दिन करें, प्रेफर करें ट्यूसडे या थर्सडे को। और हाँ, आज ट्यूस थर्सडे है। वो कहते हैं ना कि शुभस्य शीघ्रम, यानी अच्छे काम में देर ना करें। अब मेरी दूसरी बात, यानी उपाय के बारे में सावधानी की बात। आप जब भी, कभी भी कोई भी उपाय करें, किसी भी मनोकामना पूर्ति के लिए करें, प्लीज़ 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 उसका गाना ना गाएं। <laughs> यानी मैंने लोगों को देखा है जो कहते फिरते हैं, अरे मैंने तो ये किया, मैंने वो किया, एट्सेट्रा एट्सेट्रा, लेकिन हमारा तो कुछ नहीं हो पा रहा। आपका कुछ नहीं हो रहा, ये आपको कैसे पता?
आपके कितने कर्म बंधन कट गए और कितने कटने बाकी हैं, ये आपको नहीं पता है। आपको सिर्फ अपने ईश्वर में आस्था रखनी चाहिए। उपाय एवं उपचार यानी कि मेडिकल ट्रीटमेंट दोनों ही करना है, वो भी प्रॉपर रूटीन के साथ। जैसे आम का एक बीज धरती में लगाने के बाद हमें उसकी एक पर डे केयर करनी होती है, पानी देना होता है, तो कुछ वीक में एक छोटा सा नन्हा सा पौधा दिखता है और उसके बाद और ज़्यादा केयर करते हैं ऑलमोस्ट फाइव इयर्स, तो उसमें फ्रूट्स यानी आम के फल आते हैं। तो ऐसे में आप अगर ये कहें कि मैं तो रोज़ खा, खाद पानी दे रहा हूँ या रही हूँ और इसमें तो कोई पेड़ है ना फल है, तो ये तो सरासर नाइंसाफ़ी है ना। एक बात हमेशा ध्यान रखिए, प्रकृति कभी अन्याय नहीं करती। आप जब अपने हृदय में दृढ़ निश्चय कर लेंगे कि मुझे और मेरी संतान को मिलने से कोई बाधा नहीं रोक सकती, बस उसी पल, ठीक उसी क्षण आपकी ये अंतरात्मा की पुकार आपके उस जीवात्मा यानी डिवाइन सोल तक पहुंचेगी जो आपके लिए निश्चित है। यहाँ आता है इस वीडियो की तीसरी और ख़ास बात, सबकॉन्शियस बॉन्डिंग की बात। आप इस ब्रह्मांड में, Universe में अपनी विश, अपनी डिज़ायर कैसे भेजते हैं? दुआ करके, पूजा प्रार्थना करके, प्रेयर करके, मंत्र शक्ति के द्वारा, या आजकल के शब्दों में कहूँ तो एफर्मेशंस के द्वारा। एफर्मेशन यानी दृढ़ निश्चयी कथन, यानी वो शब्दों का समूह जिसके द्वारा आप अपनी बात को स्पष्ट रूप से प्रकट करते हैं और चाहते हैं कि प्रकृति, Universe आपकी विश पूरी करने में आपकी हेल्प करे। तो ऐसे में कई छोटे-छोटे एफर्मेशंस मैंने देखे, सुने और कुछ क्रिएट भी किए हैं। उन सबको मैंने आपके लिए एक सिस्टमेटिक ऑर्डर में कंपोज किया है, साथ ही साथ कुछ इम्प्रूवमेंट भी किया है। अब आपको करना सिर्फ इतना है कि इस एफर्मेशन को डेली रात में सोने से पहले अपने मन में रिपीट करना है और ऐसे रिपीट करते हुए आप अपने दोनों हाथों को अपने पेट पे रखें। अगर आप प्रेग्नेंट नहीं हैं तो भी ये इमेजिन करते हुए कि आप प्रेग्नेंट हैं और आपका बेबी आपकी सब बातें सुन रहा है। अगर आपसे ऐसे ध्यान लगाना मुश्किल हो रहा है तो कंसंट्रेशन के लिए आप इस एफर्मेशन पैराग्राफ को डेली अपनी डायरी में लिखें। ध्यान रखें, डायरी या पेन ब्लैक ना हो। ये एफर्मेशन आप अपने डिलीवरी के दिन तक भी लिखें। Believe me, it works wonder. Affirmation को मैंने हिंदी और इंग्लिश में रिसाइट करूँगी आपके लिए और डिस्क्रिप्शन बॉक्स में और कमेंट में पिन भी कर दूँगी for the matter of clarity of pronunciation. अब सुनते हैं affirmation in English.
Dear Universe, you know my deep desire to have a child, a little one to love, to hold, to care for and to cherish. I want to conceive now a happy, healthy baby. And for that, my dear God, guide me in all my choices so that this conception and my pregnancy and the birth of my baby are all in perfect line under your grace. Oh, my dear God, please accept the prayer of my heart, mind, and soul and grant my wish. My time for motherhood is now. I surrender to my body's divine wisdom and procreative powers. Yes, I shall have the most comfortable pregnancy. My body is fully capable of delivering happy, healthy baby. I now give up all my stress, anger, anxiety, and blockages which stop me. My womb is lush jungle of love and nourishment. I am blessed to carry this baby and I am getting closer to meet my baby day by day. I and my baby both are safe and happy together. I am happy, I am healthy, and I am pregnant. I welcome this blessing into my life wholeheartedly. I love you, my child, and welcome to our world. Hindi में एफर्मेशन इस प्रकार है। हे असीमित ब्रह्मांड, आपको पता है संतान प्राप्ति की मेरी तीव्र इच्छा के बारे में। एक छोटा सा प्यारा सा बेबी जिसको मैं पकड़ सकूं, उसका ख्याल रखूं और संभाल सकूं। मैं एक स्वस्थ प्रसन्नचित संतान के लिए आज ही गर्भ धारण करना चाहती हूँ और उसके लिए हे परमपिता परमेश्वर, आप मेरी मदद करें सही चुनाव करने में, जिससे कि यह गर्भाधान, मेरी गर्भावस्था और मेरी प्रसूति सब कुछ आपकी करुणा कृपा में हो। हे मेरे प्यारे ईश्वर, कृपा कृपया करके मेरी हृदय, मस्तिष्क एवं आत्मा से निकली इस पुकार को स्वीकार करें। मेरे मातृत्व का समय बस आज से और अभी से है। मैं मेरे शरीर की दैवीय ज्ञान एवं मातृत्व क्षमता के आगे शीश झुकाती हूँ। हाँ, मेरी गर्भावस्था एक सरलतम यात्रा होगी। मेरा शरीर पूरी तरह से स्वस्थ है, एक स्वस्थ प्रसन्न संतान की उत्पत्ति के लिए। मैं बस अभी से त्याग करती हूँ तनाव का, क्रोध का, चिंता का और सभी बंधनों का जो मुझे रोकते हैं। मेरा मेरा गर्भाशय प्यार व जीव ऊर्जा से भरा है। मैं अत्यंत सौभाग्यशाली हूँ इस संतान को धारण करके और मैं दिनों दिन अपनी संतान के निकट आ रही हूँ। मैं प्रसन्न हूँ, मैं स्वस्थ हूँ, मैं गर्भिणी हूँ। मैं अपने पूरे दिल से स्वागत करती हूँ इस आशीर्वाद का। I love you my child. हे मेरी संतति, तुम्हारा स्वागत है हमारी दुनिया में।
तो फ्रेंड्स, आज के लिए इतना ही। अगर आप मेरे साथ इस जॉयफुल जर्नी को कंटिन्यू करना चाहते हैं तो प्लीज़ लाइक करें, शेयर करें, सब्सक्राइब करें and comment below. It keeps me motivated. मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। Till then stay connected and be joyful.